दोस्तों, अगर आप भी अपने हेयर को कलर करने के लिए ग्रे और वाइट हेयर्स को कवर करने के लिए मेहंदी का इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारी चीज़ें मिक्स करते हैं, कॉफ़ी, चाय की पत्ती, पानी का इस्तेमाल करके उसे सोक करने में टाइम लगता है, रात भर रखना पड़ता है और फिर उसको सुबह आपको मॉर्निंग में अप्लाई करना होता है, लगाने के बाद तीन घंटे का वेट करना होता है। अगर आप इन सारे प्रोसेस से बचना चाहते हैं तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक ऐसे धमाकेदार प्रोडक्ट का review जो आपकी ग्रे हेयर की प्रॉब्लम को चुटकियों में सॉल्व कर सकता है। हेलो एवरीवन, मैं हूँ मुक्ति। आज मैं आपसे बात करने वाली हूँ खादी नेचुरल के hair colour की। शेड लिया है मैंने यहाँ पर डार्क ब्राउन, जिनका दावा है ये इम्प्रूव करेगा आपके हेयर टेक्सचर को, कवर करेगा ग्रे हेयर को और ज़बरदस्त आपके बालों को एक कंडीशनिंग इफेक्ट भी देने वाला है। तो ये इस तरह की पैकिंग में आता है। इस पे मेंशन है प्राइस 275, बट ये 165 रुपीज़ में मुझे अमेजन से मिला है। क्वांटिटी है इसकी 150 ग्राम और ये एक स्टील के इस तरह के कंटेनर में है, तो आप ये कंटेनर भी यूज़ कर सकते हैं। और इसको ओपन कर लिया है मैंने। उसके बाद देखिए ये कुछ इस तरह के पैकेट में है और मेहंदी जैसे कलर का है, बट ये मेहंदी नहीं है। इसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स मिक्स किए गए हैं। बहुत प्योर है, आयुर्वेदिक है, हैंडमेड है, वैगन प्रोडक्ट है, क्रुएलिटी फ्री है और बहुत सारे नेचुरल एसेंशियल ऑयल्स की हेल्प से इसको तैयार किया गया है। किस तरह से यूज़ करना है, क्या-क्या इंग्रेडिएंट है, ये सारी जानकारी जो है वो इस इंस्ट्रक्शन में दी गई है। तो अगर आप इंग्रेडिएंट में इंटरेस्टेड हैं तो एक बार आप इसको पढ़ सकते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं, इसके जो मेन इंग्रेडिएंट्स हैं वो है इंडिगो, हिना लीव्स, आंवला, भृंगराज, ब्राह्मी, नीम और शिकाकाई। इन सब की वजह से हमारे जो ग्रे हेयर हैं, वाइट हेयर हैं, वो बहुत अच्छे से कवर होते हैं। ये बॉक्स या कंटेनर स्टील का है, जैसा मैंने शो किया, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं कुछ भी स्टोर करने के लिए। अब चलिए इसको सोक करते हैं। तो सोक करने के लिए प्लास्टिक का बाउल लेना है, मेटल का या बाउल नहीं लेना है, क्योंकि ये है इंडिगो पाउडर जो कि प्लास्टिक के बाउल में ही अच्छे से कलर दे देता है। और आधा घंटा गुनगुने पानी में सोक करने के लिए बोला है। मैंने इसको सिर्फ 20 मिनट ही रखा था, उसके बाद भी बहुत अच्छे रिजल्ट मिले हैं। तो सबसे बड़ा पहला पॉइंट तो ये है कि बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग प्रोसेस नहीं है। आपको लेना है, मिक्स करना है, सिर्फ 15 से 20 मिनट के लिए इसको रखना है। रात भर सोक करने का झंझट नहीं है, कुछ भी मिक्स नहीं करना है, ईजिली अप्लाई कर सकते हैं। आप मेहंदी भिगोना भूल गए हैं, रात में कुछ इमरजेंसी है, आपको जाना है, अचानक से आपके कुछ प्लान्स आ गए हैं और आपके वाइट हेयर्स हैं या आप बाल कलर नहीं कर पाए हैं, उस केस में ये एक बॉक्स आपके पास ज़रूर होना चाहिए। जिनको भी ग्रे हेयर या वाइट हेयर की प्रॉब्लम है तो मैं बहुत बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे इसको रिकमेंड करूँगी कि ये आपके पास एक ज़रूर होना चाहिए।
क्योंकि अचानक से हमारे प्लान बनते हैं और उस समय हिना तैयार नहीं होती है और केमिकल वाले हेयर तो मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगी, क्योंकि इसमें जितने भी प्रोडक्ट हैं ये नेचुरल हैं, सेफ़ हैं और हमारे बालों को बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से है कंडीशनिंग और कवर प्रदान करते हैं। तो इसको इस तरह से मिक्स कर लेना है गुनगुना पानी डाल के और एक हिना पेस्ट की कंसिस्टेंसी में लाना है, जिस तरह से हम मेहंदी लगाते हैं। इसका एक सबसे बड़ा निगेटिव पॉइंट यह है कि इसमें इंडिगो की स्मेल बहुत ज़्यादा आ रही है, इतनी ज़्यादा आ रही है कि बिल्कुल नाक में बर्दाश्त नहीं हो रही थी मेरे तो। और बाकी तो इसके बहुत सारे अच्छे पॉइंट हैं, और थोड़ा सा रफनेस, हल्की सी रफनेस मुझे महसूस होती है इंडिगो लगाने के बाद, जो कि इंडिगो का एक कैरेक्टर भी है हिना के कंपैरिजन में। और बाकी तो बहुत सारे पॉजिटिव पॉइंट हैं। तो ये देखिए इस तरह से मिक्स करके मैंने इसका एक पेस्ट बना लिया है। तो अब हमने सिर्फ इसको 15 से 20 मिनट रखना है, रात भर के लिए भिगोना नहीं है। बहुत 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 टाइम सेविंग प्रोसेस है। तो चलिए अब इसको जो है हम अपने बालों में अप्लाई करेंगे। ये और भी बहुत सारे शेड्स में अवेलेबल है, तो आप इसको चेक कर सकते हैं और डिफरेंट डिफरेंट साइट्स पे आप इसके प्राइस चेक करना मत भूलिएगा, क्योंकि इन सारी चीज़ों में आजकल बहुत ज़्यादा ऑफ़र चलते हैं, तो वहाँ पर आपको थोड़ा मनी सेविंग ऑफ़र भी दिख सकते हैं। तो वाइट हेयर्स पे अप्लाई करेंगे, वाइट हेयर्स पे, ग्रे हेयर्स पे आप चाहें तो पूरे बालों में अप्लाई कर सकते हैं, जैसा आपका आप अफोर्ड कर सकते हैं, क्योंकि वन सिक्सटी फाइव रुपीज़ का ये बॉक्स है 150 ग्राम का। तो कितना आपके बालों में लगेगा, कितना लगाना है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपको कहीं जाना है, स्पेशल ओकेज़न है, तो सिर्फ आप अपने वाइट हेयर को कवर करने के लिए भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, या आप चाहें तो पूरे बालों को भी कवर कर सकते हैं। It's totally upon you. तो मैंने अपने सिर्फ आगे आगे फ्रंट पे जो वाइट और ग्रे हेयर हैं उनको कवर किया है। तो इस तरह से मैंने देखिए पूरा कवर कर लिया है और इसको आप जितनी ज़्यादा देर रखेंगे ना उतना अच्छा कलर आपको मिलेगा। तो मैंने इसको सिर्फ 40 मिनट रखा है क्योंकि मुझे सच में जल्दी थी। अगर आपके पास टाइम है तो आप मैक्सिमम इसको डेढ़ घंटे या कम से कम एक घंटे रख सकते हैं और उसके बाद आपको इसको वॉश कर लेना है। अगर आपको इमीडिएट धोना है तो आप पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो शैम्पू मत करिए, शैम्पू आप नेक्स्ट डे करिए। और ये देखिए शैम्पू करने के बाद का रिज़ल्ट मैं आपको शो कर रही हूँ और बहुत ही अच्छा वाइट हेयर कवरेज आया है। बाल भी काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। जब मैंने नॉर्मल पानी से वॉश किया था तो हल्की सी रफनेस थी, बट जब आप शैम्पू कर लेते हैं तो वो रफनेस भी चली जाती है और बालों में एक शाइन भी आती है, कंडीशनिंग इफेक्ट आपको हिना वाला महसूस होता है। तो वाइट हेयर के लिए कवर करने के लिए, बालों को कलर करने के लिए बहुत बहुत अच्छा है। मैं डेफिनेटली इससे खुश हूँ और मैं एक बार ज़रूर फिर से ऑर्डर करने वाली हूँ। तो एक लाइक ज़रूर बनता है इस प्रोडक्ट को, बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, ज़रूर से ट्राई करिए।
अगर आप मेहंदी को सोक करने लगाने वाले झंझट से बचना चाहते हैं, बिल्कुल टाइम नहीं है, बहुत ज़्यादा बिजी हैं, वाइट हेयर्स को कवर करना चाहते हैं नेचुरल तरीके से विदाउट किसी केमिकल के, तो आप इसको ज़रूर से ट्राई कर सकते हैं। और वीडियो पसंद आया है तो भाई लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ। इसी तरह के वीडियो के लिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिए अपना। Thank you so much for watching. हाँ, कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर बात कर सकते हैं आप मुझसे।